कहता है ये जो क्वेश्चन है जनरली बच्चे डाउट में लेके आते हैं और ये कभी-कभी बच्चों को डाउट आता है इसमें। और ये फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन सेल है, एक सेल है और उसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो रहा है विद एक्साइटिंग wavelength lambda. ऐसे समझ लो कि अगर एक मेटल का प्लेट है, इस मेटल के प्लेट पे जब हम लैम्डा इंसिडेंट कराते हैं वेवलेंथ, तो फास्ट इलेक्ट्रॉन, जो सबसे फास्ट वाला इलेक्ट्रॉन है उसकी स्पीड v है, ठीक है। हम मान लेते हैं कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो गया है इस लैम्डा से, तभी तो इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहा है, उसकी स्पीड भी है। लेकिन जब हम लैम्डा चेंज कर देंगे, यहाँ से हमने लैम्डा चेंज कर दिया थ्री लैम्डा बाई फोर, तो यहाँ से जब हम लैम्डा चेंज कर दिए थ्री लैम्डा बाई फोर, तो जो फास्ट इलेक्ट्रॉन आ रहा मान लो उसकी स्पीड v डैश है, तो v डैश को हमें निकालना है, कंपेयर करना है पहले v से कितना ज़्यादा है, कम है, लेस देन है, ये सारी चीज़ें। तो ये बच्चों को डाउट कहाँ आता है, कैलकुलेशन नहीं कर पाते हैं, इक्वेशन तो लिख देते हैं पर उनको कैलकुलेशन करने में दिक्कत आता है। तो चलो हम इसको करते हैं। तो दो कंडीशन है, पहले वाले कंडीशन के लिए जब लैम्डा था तब इक्वेशन लिख देते हैं आइंस्टाइन का इक्वेशन, और मटेरियल एक है तो वर्क फंक्शन फाई सेम होगा प्यारे बच्चों। तो आइंस्टाइन का इक्वेशन एक आता है energy E is equal to work function plus kinetic energy में यूज होता है। तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी में के, अब ये आ जाएगा एच सी अपन लैम्डा और वर्क फंक्शन सेम रहेगा प्लस काइनेटिक एनर्जी के ले लेता हूँ इनिशियली, फर्स्ट कंडीशन में काइनेटिक एनर्जी के ले लेता हूँ। सेकेंड केस में हमने वेवलेंथ इतना चेंज कर दिया है तो एनर्जी एच सी अपान और लैम्डा रखूंगा थ्री, फोर अपान थ्री लैम्डा और that is work function five plus speed change हुआ तो kinetic energy K dash change हो गया। बस यही दो सिंपल से इक्वेशन है, इन्हीं दोनों को सॉल्व करके हम कैलकुलेट कर लेंगे। अब चलो कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ से पहले वाले से में से दूसरे वाले को सब्सट्रैक्ट करते हैं, घटा देते हैं। तो अगर मैं इसको घटा देता हूँ तो ये आ जाएगा एस सी अपान लैम्डा और minus four S C upon three lambda और यहाँ से आ जाएगा के माइनस के डैश, ये वाली चीज़। तो यहाँ से मैं अगर थ्री से मल्टीप्लाई कर दूंगा यहाँ से तो ये आ जाएगा एच सी, यहाँ H C, H C upon three lambda और that is K minus K dash. तो ये वाली चीज़ यहाँ से मिल जाएगी। अब चलो इसको सॉल्व हम करते हैं, थोड़ा सा मेहनत करते हैं। तो यहाँ से इसको मैं लिख सकता हूँ कि के डैश और K dash minus K is equal to H C upon three lambda, और यहाँ से वन अपान थ्री अगर मैं कॉमन ले लूँ और एच सी की वैल्यू यहाँ से जो बनेगी वन अपान थ्री अगर यहाँ से कॉमन ले लोगे तो एच सी अपान लैम्डा की वैल्यू इक्वेशन नंबर फर्स्ट है, ये ये वाला फर्स्ट, क्योंकि हमें स्पीड इन्वॉल्व करना है यार, हमें कंपेयर करना है, तो ये एस, कैसे कंपेयर होगा, ठीक है, यहाँ से तो कंपेयर होना आ, मतलब पॉसिबल नहीं है ना। तो एच सी अपन लैम्डा की जो वैल्यू है वो मैं ऊपर से रख दूँ यहाँ से फर्स्ट इक्वेशन से फाइव प्लस के के इक्वल है, तो ये आ जाएगा हमारा यहाँ से देखो फाइव प्लस काइनेटिक एनर्जी के के इक्वल है, तो ये आ जाएगा five by three plus K by three. तो यहाँ से आ, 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 इसको सॉल्व कर लो तो के डैश की वैल्यू आ जाएगी, वो आ जाएगी five by three plus K by three और ये माइनस के इधर आ गया, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा के डैश की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी प्यारे बच्चों five upon three plus four K upon three. अब यहाँ से कंपैरिजन हो जाएगा, क्योंकि अगर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो रहा है, ठीक है भाई, इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं उनकी तभी तो स्पीड आ रही है, इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं, तो कुछ न कुछ वर्क फंक्शन उस मेटल का होगा, phi must be greater than zero. तो फाई की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी, मतलब फाई जो है वो पॉजिटिव वैल्यू होगा, वर्क फंक्शन पॉजिटिव होगा। तो और ये वाला अगर वैल्यू देखोगे, अगर ये पॉजिटिव है तो ये वैल्यू वन डिवाइड करोगे तो वन पॉइंट थ्री थ्री ऐसे आएगा, जो कि के डैश से अधिक है। तो यहाँ से मैं इन दोनों में कंपैरिजन कर सकता हूँ कि के डैश की वैल्यू ग्रेटर होगा फोर के अपान थ्री से, क्योंकि फाइव की वैल्यू तो ऑलरेडी पॉजिटिव है, ग्रेटर है। तो यहाँ से हाफ एम वी डैश का square should be greater than four by three half M और ये भी वी का स्क्वायर जो इनिशियल था। तो यहाँ से तुम देखो आराम से यहाँ से कंपैरिजन कर सकते हो। यहाँ से हाफ एम बी ने हाफ एम बी को ख़त्म कर दिया, तो V dash should be greater than four by three की पावर वन बाई टू और मल्टीप्लाइड बाई वी। तो this is the final solution, V dash is greater than V four by three, तो वी फोर बाई थ्री इस हिसाब से हम लोगों का प्यारे बच्चों वो डी ऑप्शन सही है। तो ये बच्चे डाउट में लेके आते हैं, उनको कैलकुलेशन में दिक्कत आती है, बाकी कॉन्सेप्ट सबका क्लियर होता है। और ये एम।